Welcome back to my channel guys. तो यहाँ पे makar sankranti का प्लेट रेडी करेंगे। तो उसके लिए मैं यहाँ पे बनाऊँगी आलू गोभी मटर की सब्जी, खिचड़ी, पापड़ और दही। तो यहाँ पे ले लिया है हरा मटर, मसूर की दाल और यहाँ पे ले लिया है मैंने कुकर, जिसमें मैंने बड़ी ग्लास से पाँच ग्लास पानी ऐड कर लिया है और इसे रख दिया है कम फ्लेम में बॉईल होने के लिए। उसके बाद यहाँ पे जो मेरा मटर है उसे लेके मैं चॉप कर लूँगी। आप चाहें तो इसे पीस सकते हैं, लेकिन एकदम पेस्ट नहीं बनाएँगे, दरदरा पीसना है। तो यहाँ पे मैंने इसको चॉप कर लिया है और इसमें ऐड कर लिया है दस पंद्रह दाने मटर के और यहाँ पे मैंने मसूर की दाल को ही वॉश करके ले लिया है। तो यहाँ पे पानी में सबसे पहले ऐड करेंगे मसूर का दाल और मटर। इसे ऐड करने के बाद कम फ्लेम पे ही इसको अच्छे से बॉइल्ड होने देंगे। फिर यहाँ पे ले लेंगे प्याज, चार प्याज, तीन गांठ लहसुन, मिर्चा। ये सब्जी के अकॉर्डिंग भी लेंगे, मतलब सब्जी और खिचड़ी दोनों में मसाला हो जाना चाहिए। इसमें लेंगे अदरक बड़ा साइज़ का छिल के और चार चम्मच लेंगे मसाला गोल्डी या एवरेस्ट। उसके बाद फिर एक कटोरी में निकाल लेंगे खड़ा मसाला, जैसे छोटी इलायची, बड़ी इलायची, काली मिर्च, दालचीनी वगैरह लेके और इसको भी ऐड कर देंगे जार में। इसमें ऐड करेंगे एक कटोरी पानी और इसका बना लेंगे पेस्ट। फिर यहाँ पे चावल को भी वॉश करके ले लेंगे और उसको ऐड कर देंगे कुकर के अंदर। इसको अच्छे से चला लेंगे और कम फ्लेम पे ही इसको पकने देंगे। फिर यहाँ पे ले लेंगे दो प्याज, दो टमाटर और धनिया को कट करके। उसके बाद यहाँ पे हम लोग कुकर में ऐड करेंगे खिचड़ी के अंदर नमक और हल्दी स्वाद के अनुसार, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लें। यहाँ पे मैंने गोभी को भी अच्छे से चॉप करके ले लिया है, बहुत छोटा-छोटा कट किया है। यहाँ पे कढ़ाई में ऐड किया है मस्टर्ड ऑयल और उसमें ऐड कर देंगे ज़ीरा। ज़ीरा हल्का ब्राउन जब हो जाएगा तब इसमें ऐड कर देंगे गोभी को। गोभी को ऐड करने के बाद हल्का गोल्डन कलर में इसको कम फ्लेम पे ही करेंगे फ्राई। बहुत ही कम फ्लेम रहेगा, ज़्यादा फ्लेम नहीं रहेगा, नहीं तो हमारी गोभी जल जाएगी। उसके बाद यहाँ पे गोभी हमारा फ्राई होगा तब तक हम लोग अपने चावल को भी देख लेंगे। तो इसे भी चला लिया है। अब चलते हैं गोभी की तरफ। तो बहुत ही हल्के फ्लेम में ये हमारा गोभी फ्राई हो रहा है और इसे हल्के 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 फ्लेम पे ही अच्छे से करेंगे फ्राई। और यहाँ पे आप आलू भी ले लेंगे। आलू को भी आप गोभी के ही साइज़ का कट करेंगे और इसको ले लिया है मैंने यहाँ पे। आलू और गोभी को अच्छे से कर लेंगे फ्राई। फ्राई कर इसको भी कम ही फ्लेम पे करेंगे फ्राई। और जब ये फ्राई हो जाएगा तो यहाँ पे हमारे खिचड़ी में इसको कर लेंगे ऐड। आधा गोभी आलू इसमें ऐड करेंगे और आधा गोभी आलू हम लोग ऐड कर देंगे, एक प्लेट में रख देंगे। उसके बाद फिर इसको चला लेंगे, अच्छे से कर लेंगे मिक्स। और यहाँ पे हम लोग गोभी आलू को एक प्लेट में निकाल लेंगे इस तरह से।
फिर कढ़ाई हो जाएगी हमारी खाली तो उसमें ऐड कर देंगे मस्टर्ड ऑयल। उसके बाद इसको रख देंगे हम लोग थोड़ा गर्म होने के लिए। तो यहाँ पे थोड़ा गर्म हो जाएगा तो इसमें ऐड कर देंगे हम लोग मेथी। मेथी ऐड करने के बाद ये जब हल्का ब्राउन हो जाएगा तो इसमें ऐड कर देंगे प्याज जो कट करके रखा था और इसको भी तेल में अच्छे से कर लेंगे मिक्स। इसको मिक्स होने के बाद इसमें ऐड कर देंगे टमाटर जो कट करके पहले से रखा हुआ था उसे। तो इसको ऐड करने के बाद हम लोग इसमें ऐड करेंगे धनिया, उसे भी हम लोग ने पहले से ही कट करके रख लिया था। तो इसमें मैंने ऐड कर दिया धनिया और यहाँ पे ऐड करेंगे हम लोग अपने मसाले का पेस्ट। तो यहाँ पे हमने मसाले का पेस्ट ऐड कर दिया है और ध्यान रखें फ्लेम कम ही रहना चाहिए। उसके बाद इसे करेंगे अच्छे से फ्राई। मसाले को फ्राई करने का, के लिए यहाँ पे हमारा तेल और मसाला अलग हो जाना चाहिए, उस स्टेज तक इसको फ्राई करना है और फ्लेम हमारा कम रहेगा। तो यहाँ पे मैं मसाले को अच्छे से कर रही हूँ फ्राई, जैसा कि आप देख सकते हैं। मसाला जब अच्छे से फ्राई हो जाएगा ना, तब यहाँ पे थोड़ा तेज कर देंगे फ्लेम को कि मसाला थोड़ा सा और ब्राउन हो जाए। उसके बाद यहाँ पे हम लोग इसे ऐड कर देंगे खिचड़ी के अंदर। एक तरफ से इसको ऐड करेंगे और एक तरफ से उसको चलाएंगे। अगर खिचड़ी ज़्यादा होगी तो उसे थोड़ा सा तेज़ी से, मतलब तेज़ तेज़ से मिक्स करेंगे कि वो अच्छे से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पे मैंने मसाले के अंदर ऐड कर लिया है हल्दी और नमक। आधा मसाला खिचड़ी में ऐड करेंगे, आधा हम लोग कढ़ाई में ही छोड़ देंगे। हल्दी नमक आप सब्जी के अकॉर्डिंग ऐड करेंगे। तो यहाँ पे इस मसाले को भी अच्छे से पाँच मिनट तक फ्राई कर लेंगे। पाँच मिनट के बाद इसमें ऐड कर देंगे जो हमने प्लेट में रखा था आलू गोभी को फ्राई करके उसे, और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसाले के अंदर। ऐसे इस तरह से मिक्स कर लेंगे और फ्लेम को अभी भी कम ही रहने देंगे, तेज़ नहीं करेंगे। और यहाँ पे हम लोग अपनी खिचड़ी को भी देख लेंगे। अब खिचड़ी हमारी कुछ हद तक हो गई है तो गैस को ऑफ़ कर देंगे। इसको अच्छे से चला के और गैस को यहाँ पे ऑफ़ कर देंगे। और यहाँ पे आ जाते हैं सब्जी की तरफ। तो सब्जी को भी कम फ्लेम पे ही अच्छे से कर रहे थे फ्राई। और यहाँ पे जो मटर है उसको कर लिया है बॉयल। तो इसको भी अच्छे से आप लोग भी अच्छे से बॉयल कर लेंगे और यहाँ पे सब्जी को चलाते रहेंगे, नहीं तो सब्जी नीचे से जल जाएगी। तो यहाँ पे मैं चेक कर रही थी कि आलू हुआ है कि नहीं हुआ है, लेकिन अभी आलू हमारा हुआ नहीं था, पका नहीं था। तो फिर मैंने सब्जी को चला लिया है और यहाँ पे मैं लेके आ गई थी मटर। मटर हमारा बॉयल्ड हो गया था, तो यहाँ पे मैंने मटर और पानी को एक साथ ही इसमें मिक्स कर दिया था। और मिक्स करने के बाद अच्छे से इसको चला लिया और चलाने के बाद कम फ्लेम पे, मतलब पाँच मिनट के अंदर हमारी सब्जी भी बन के हो जाएगी रेडी। तो यहाँ पे हमारी सब्जी हो जाएगी रेडी। तो हम लोग इसको अच्छे से चला के और गैस को कर देंगे ऑफ। और यहाँ पे हमारी खिचड़ी भी हो गई है रेडी। तो गैस को ऑफ करके चलते हैं हम अपने पापड़ की तरफ। तो यहाँ पे मैंने ले लिया तवा, उसमें ऐड कर दिया मस्टर्ड ऑयल।
आप कोई सा भी ऑयल ऐड कर सकते हैं और तवे पे तेल को अच्छे से फैला लीजिए। उसके बाद यहाँ पे पापड़ को अच्छे से सेक लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे कढ़ाई का भी यूज़ कर सकते हैं, मैंने नहीं किया है। यहाँ पे फिर पापड़ हमारा सिक के हो गया था रेडी तो आते हैं अपना प्लेट रेडी करने। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक कटोरी में दही, इसमें मैंने चीनी नहीं मिलाया है, इसे ऐसे ही लेते हैं हमारे यहाँ। और उसके बाद एक कटोरी में ऐड कर दिया है सब्जी। सब्जी और दही ऐड करने के बाद एक और कटोरी ली है, उसमें ऐड कर दिया है मैंने खिचड़ी को। और उसके बाद यहाँ पे जो पापड़ तल के रखा।